नमस्कार दोस्तों जै मातादी स्वागत्य आप शभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हैलो दोस्तों कैसे हैं आप शभी आसा करती हैं मातारानी के कृपाशी आप शभी बहुत अच्छी होंगी दोस्तों कल यूग में पहली बार ऐसा महा सयोग बन रहा है जो कि दोस्तों अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ी खुश खबरी आपको मिलने जा रही है जी हाँ दोस्तों जानकारे के लिए हम आप शभी को बता रही भगवान आपको मौका दे रही है अपनी आँखों को खुला रखना और दिमाग को ठंडा रखना क्योंकि ये मौका आपको दोबारा फिर नहीं मिलेगा और ना ही आपको पहले मिला होगा जी हाँ रोस्तों इसलिए आज की यह वीडियो जो नहीं देखेगा वो आगे चल कर बहुत पस्ताएगा लेकिन बाद में पस्ताने से कुछ नहीं होगा इसलिए हम आप से बस इतना ही कहना चाहेंगे कि आप थोड़ा सा समय जरूर देजिए और आज की यह वीडियो शुरूर से लेकर अंत तक जरूर देखेगे क्योंकि दोस्तों अब आपकी कुंडली में कई ऐसे राजियों कई ऐसे धन्यों का निर्मान होने जा रही है जिससे कि दोस्तों आपकी सोई हुई किसमत जागने वाली है दोस्तों धनकी देवी मातारानी लक्षमी जी की आशिरवाद से आपको बहुत बड़ी खुश खबरी मिलने जा रही है जी हाँ एक प्रकार से यूं कहें तो उल्टे पाउख खुशियां अब आपके घर में लौट कर आने वाली है दोस्तों अब आपका भाग ये अचानक कमल की तरह खीर उठेगा अब आपकी किस्मत ऐसी उडान भरेगी कि देखने वाले भी सदमा लग जाएगा जी हाँ इसलिए हमने कहा है कि कल्यूग में पहली बार इतनी बड़ी खुश खबरी आपको बिलने जा रही है दोस्तों जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दे पूरी कुंडली मिशलेशन करने के बाद आज की वीडियो का नर्मान हुआ है सभी जानकारियों बिलकुल सटीक है और ग्रह गोचर पर आधारित है अगर आप अपने किमती समय में से थोड़ा सा समय निकाल कर वीडियो को अंत तक देखेंगे तो इसमें फैदा आप ही का होगा जी हाँ सबसे पहले जितने भी मातारानी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं उस सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट सेक्षन में जै माताद लिख कर हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें आईए दोस्तों बात करती हैं नमस्कार विर्षिक राशी वालो जै मातादी आने बाले अगले 24 घंटे तक आपको अपने क्रोध पर गुशे पर कावी बनाई रखना होगा क्योंकि दोस्तों अंदरिक्ष में ऐसा ग्रह गोचर नर्मित हो रहा है जिससे कि दोस्तों आपके अंदर गुशा थोड़ी ज्यादा आने वाला है जी हाँ रोजगार की तराश कर रही लोगों के लिए खुश खबरी है उनकी बेरोजगारी की समस्या से छुड़कारा मिलेगा और जो लोग सिंगर हैं यानि की औव विवाहित हैं तो उनके लिए सर्प्राइज हैं शिंगर लोगों के शाधी के जोड़े में बंधरे माले हैं देखी दोस्तों आप बहुत दिनों सी आज के दिन के लिए बचत करती आ रहे हैं आज कोई ऐसी खुसकबरी या खबर मिलेगी जो कि दोस्तों आपके होटों पर मुश्कान और आखों में आसु ले आएगी आज आप पूरे दिन दोस्तों और संबंधियों से घेरे रहेंगे समय मज़े में वितित होगा लेकिन अपने स्वास्ते का जरूर ध्यान रखें क्योंकि स्वास्ते आप थोड़ा परिशान कर सकता है आप काफी सक्थ हैं और अपने खाने और एकसरसाइज के मामले में हद से गुजर लाती हैं यहाँ भी धिहान रखें कि अपने सरीर को शमान से अधिक तकलिफ देने से और भी कई समस्याइं पैदा हो शकती है इसलिवोस्तों शांती से ही आगे बढ़ना ठीक होगा आपको यहाँ सब करना सुरू थोड़ा सा अजीब लगेगा जी हाँ लेकिन आप कर पाएंगे अगर आप अपने शरीर को उनके समान सिमाशे अधिक तकलिफ देना बंद कर दें तो यहाँ समझ में कि आलसी हो और किसी चीज के लिए ऐसे पागल होना दोनों ही ठीक नहीं है जी हाँ दोस्तों आप कुछ समय के साथ चलना होगा जलिलताई आज आपके प्रेम के रिष्टों में आएंगी आप या आपके साथी एक छोटा भाई इसमें एक महतपूर भूमिका निभाशक्ता है इसका मतलब यह नहीं है कि आप अपने साथी के बारे में कुछ गलत जानेगी बलकि आपके साथी के व्यक्तितव में पहलू के बारे में आपको नया जानने को मिलेगा जी हाँ दोस्तों जिसके बारे में आप अंजान थे और ये आपके रिष्टों को और मजबूती करेगा कारिक्षित्र में आपका जीवन शंतूरी तरहेगा आप अपने प्रभावशाली नरम कोशल के लिए जान जाएंगे जी हां दोस्तों आपको और अधिक ज्यान पाने के लिए कई अवशर मिलेंगे तथा आप अन्य लोगों के साथ इस ज्यान को शाधा भी कर सकती हैं लेकिन कुछ और परत्यासित परिस्तियों में आपको भारी वितियर नुक्षान हो सकता है जी हां इस बात का दिहान रखियेगा नहीं तो आज आपको भारी मात्रा में नुक्षान भी हो सकता है देखिए दोस्तों शितारे कहते हैं आज आप कल्पनात्मक रहेंगे कारिस् इन है लेकिन काम में व्यभारिक्ता भी दिखानी होगी साथियों के साथ अच्छे मूड में रहेंगे अपनी मेल देख लें कोई महत्पुर मेल आपकी प्रतिक्षा कर रही है जी हो दोस्तों इससे आपके जिंदगी बदल सकती है आज आप प्यार के मामले में और समानी रू प्यांटिक मूड में ही देखा है लेकिन उन्हें आपका नया इस्टाइल भी काफी पसंद आएगा और वे आपके लिए उप्यूग पार्टनर शावित होंगी जी हलोस्तों आज अपने संबंधों को अलग अलग रूप को जो है एक्स्प्लोर करें आपको अच्रत भी होगा और आपको खोशी भी मिलेगी अगर आपने ब्यवशाइक साज़दारी को तोड़ने का फैसला कर लिया है तो आप एक विनम्र और यधार्दवादी तरीके से ऐसा करें आपको इसी सिद्यूर के अंद के लिए बहुत प्रभावदा शाली धंक्षे आसानी से अस्थाफिक करना होगा और हो सके तो आपको ही पहल करने होगी ताकि बर्फ कुछ पिढ़ले आपका ध्यान हर किसी चीज़ पर बहुत अच्छी तरह शे कैंदरित हो जी हां और आप अपने लाभ के लिए अच्छी तरह शे इस समता का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें धन के मामली में इस्ततिया बहुत अच्छी रहने वाली है क्योंकि दोस्तों आपके कुंडली में दो बड़े योग का नर्मान हो रही है धनलक्षम योग का भी नर्मान हो रही है और गज के सी योग का भी नर्मान हो र रखती हैं जिसकी आपने कल्पना की है जी हां दोस्तों उसके लिए महनत आपको चिदोड करना होगा फल की चिंदा मत किजिये फल आपको जरूर मिलेगा दोस्तों